Hey, hello everyone, this side Sumit Sharma and warm welcome to everyone. So इस वीडियो में लाए हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Locus of the poles of the normal chords of the ellipse, this is the curve. So हमारे पास जो एक क्वेश्चन है वो Co-ordinate Geometry का क्वेश्चन है। lucknow 2008 में क्वेश्चन आ चुका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एंड uh, हमें प्रूव करना है कि locus of the poles of normal chords of the ellipse, इस एलिप्स के जो लोकस ऑफ द पोल है, normal कॉर्ड्स का लोकस ऑफ द पोल वो ये है, राइट। ये हमें प्रूव करना है। सो, कैसे प्रूव करेंगे? The equation of the normal at the point a cos theta comma b sine theta. Normal की equation हम जब लिखते हैं तो एक पॉइंट ले लेते हैं कोई a cos theta comma b cos theta, right, parametric points on the given ellipse is. So ये जो पॉइंट्स हैं इसको हम एलिप्स की equation में डालेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसा मिलेगा, राइट। ये सब आप बचपन से करते आ रहे हैं, बचपन का मतलब आई थिंक इलेवन ट्वेल्थ से आप करते आ रहे हैं कि लोकस मतलब एलिप्स पे पॉइंट जो होते हैं a cos theta comma b sine theta होता है। एंड ये जो पॉइंट्स को आप यहाँ पे डालेंगे, एक्स की जगह पे ये एंड वाई की जगह पे ये वाला पॉइंट, ओके। सो हमारे पास जो equation आएगी वो कुछ ऐसी दिखेगी, राइट। ये equation आपको दिखेगी कुछ ऐसा। एंड आगे चलते हैं। So let h comma k be the pole of the line L one, right. हमारे पास जो एच कॉमा के है वो मान लेते हैं कि पोल है किसका, इस equation ऑफ लाइन का, राइट, इस लाइन का पोल है, okay. Then its polar with respect to the given ellipse. तो पोलर क्या होगा with respect to given ellipse, ये हमारा पोलर हो जाएगा h x upon a square k y upon b square is equals to one. ये हमारा पोलर की equation हो जाएगी, राइट। सो ये दूसरी equation हो गई हमारी, दूसरी equation हो गई। एंड नाउ ये दूसरी equation हो गई। एंड चेक करते हैं, one and two represent the same line, right. One और टू एक ही लाइन, सेम ही लाइन को रिप्रेजेंट कर रही हैं, जिस वजह से जिस वजह से क्या कर रहे हैं हम लोग कोफिशिएंट्स को कंपेयर करते हैं। जब दो लाइन सेम होती हैं तो हम उनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करके कोफिशिएंट्स, यहाँ पे देखिए आप ध्यान से अगर देखें तो आ, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। आप इस लाइन के कोफिशिएंट देखिए, यहाँ पे x का कोफिशिएंट है ए सेक थीटा, वाई का कोफिशिएंट है minus b cosec theta, right, constant term है ये वाली। सो ये जब हमने देखा और यहाँ पे भी हमें दिख रहा है कि x का कोफिशिएंट क्या है, h upon a square. So इसको जब हम कंपेयर करेंगे a sec theta upon h upon a square is equals to minus b upon y का कोफिशिएंट यहाँ वाला, राइट, अपॉन कांस्टेंट। तो ये जब हम कंपेयर करेंगे तो हमारे पास एक चीज़ निकल के आती है फ्रॉम दिस रिलेशन. इस रिलेशन से हमें क्या मिलता है देखते हैं। इस रिलेशन से हमें एक चीज़ मिलती है कि कॉस थीटा बराबर a a cube upon h into a square minus b square. कैसे, देखिए यहाँ पे क्या है, इसको और आप इसको कंपेयर कीजिए, इन और इसको इसको कंपेयर कीजिए। ओके, सो फर्स्ट को थर्ड वाले से कंपेयर कीजिए, फिर सेकंड को भी थर्ड वाले से कंपेयर कीजिए आप। सो जब कंपेयर करेंगे तो सेक थीटा की जगह क्या हो जाएगा, सेक थीटा मतलब one upon cos cos theta, right. So आप यहाँ से देखेंगे कुछ इंटर इंटरचेंज करके इधर उधर करके आप ये निकाल लेंगे बहुत आराम से। उसी तरह इसको और इसको कंपेयर करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास। ऑल राइट, आप लोग करके देख लीजिएगा, पक्का आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। एंड अब क्या करेंगे, यहाँ पे हमें दिख रहा है कि sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, इसलिए squaring and adding, squaring and adding. तो हमारे पास ये हो गया sine square theta plus cos square theta, यहाँ पे स्क्वायर किया, यहाँ पे भी स्क्वायर किया, दोनों को ऐड कर दिया। अब एक चीज़ तो बहुत ही क्लियर दिख रही है यहाँ पे, क्या मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ये H A square minus B square, यहाँ भी A square minus B square का स्क्वायर, ये चीज़ बाहर कॉमन आ जाएगी। कॉमन आने की वजह से जब ये पूरा ब्रैकेट में कॉमन आएगी तो इधर चली जाएगी, यानी कि यहाँ पे वन था तो वन से मल्टीप्लाई हो जाएगी ये पूरी चीज़, राइट। तो इधर हमारे पास क्या आ जाएगा, A square minus B square का होल स्क्वायर, एंड जो हमारा बचेगा क्या बचेगा, ए की power six upon H square plus B की power six upon H K square. So hence the locus of the H comma K is, तो एच कॉमा के का लोकस को क्या हो जाएगा, आई होप आप ध्यान से देख रहे हैं। यहाँ पे एच की जगह एक्स डाल दीजिए, वाई की जगह के की जगह वाई डाल दीजिए, तो हमारे पास फाइनल जो बनेगा वो ये बनेगा, जो कि हमें प्रूव करना था। ऑल राइट, सो ये हो गया इस क्वेश्चन का सोल्यूशन। एंड कोई भी चीज़ अगर आपको नहीं समझ में आई है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको क्या नहीं समझ में आया। And don't forget to like the video and hit the subscribe button. And also you can download my e books. E books आप बहुत सारी डाउनलोड कर सकते हैं, मेरे डिस्क्रिप्शन में पड़ी हुई हैं। Thank you so much for watching this video.